हेलो गाइज आएम संदीप इश्राव वेलकम तो मैसलाइट आज हम इस पीडियो में डिसक्स करेंगे क्लास 9 मैस आडिशर्मा चैप्टर 6 फैक्टराइशन अफ पॉलिनॉमियल एक्सराइज 6.4 Q1. Use Factor Theorem to find whether polynomial GX is a factor of polynomial FX or not FX equals to XQ minus 6X square plus 11X minus 6 and GX equals to X minus 3 चलिएं सॉल करते हैं Q1. given fx equal to xq minus 6x square plus 11x minus 6 and gx equal to x minus 3 हमें find करना है कि gx fx का factor है या नहीं इसके लिए हम let करेंगे कि gx equals to 0 implies that x minus 3 equal to 0 implies that x equals to 3 और यहां से हमने x की value find कर ली और अब हम find करेंगे f3 fx में x को 3 से replace करके अगर f3 की value शूने आ जाती है तो gx fx का factor है otherwise नहीं होगा चलिए find करते है f3 एक्स q x के स्थान पर आप रखेंगे 3 तो जाएगा 3 का q minus 6x square x के स्थान पर आपने फिर 3 रखा और इसका square कर दिया plus 11 x 11 into 3 minus 6 simplify करते हैं इसको 3 का यदि आपने cube करेंगे कितना हैगा 27 और यह हो जाएगा 3 का square कितना हो जाएगा 9 9 की 6 से multiply कर दो 54 plus 11 3 जब 33 minus 6 positive numbers को add कर दें तो यह हो जाएगा आपास कितना 60 और negative number को add करेंगे तो यह भी हो जाएगा 60 60 minus 60 यह जी जीरो जीरो आगया आपके पास hence x minus 3 is a factor of fx implies that gx is a factor of fx I hope आपको कुशन अच्छे से किलियर हो गया होगा यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्ली चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें शेयर करें और कमेंट करके अपनी प्रतिकरिया भी दें थैंक यू भी मुआ प्ली चैनल करें प्ली आपके वीडियो करेंज। झाल